प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश कोर परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। चैनल पर पहली बार है तो जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, नोटिस लिखते समय सबसे ऊपर क्या लिखा होता है? What is the written on the top while writing a notes. तो हम लोग सही इसका आंसर हो जाएगा नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, मतलब पहला का ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, a formal letter start which, मतलब कि सूचना, एक औपचारिक पत्र शुरू होता है, तो एक औपचारिक पत्र जो शुरू होता है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेंडर एड्रेस से, तो सी हो जाएगा। तीसरा है, ब्रिटिश बागान मालिक नील बागान मालिकों को कितना प्रतिशत चुकाने के लिए सहमत हुए, तो इसका आपका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत। चौथा नंबर है, ए थिंग ऑफ ब्यूटी कविता में एडमियन कौन है, तो इसका एडमियन कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा D number, a young स्पैंड्स। पांचवा है, व्हाट इज ए बोवर, मतलब बोवर क्या है, तो बोवर जो है वो है आपका, इसका डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पेड़ या चटाई वाले पौधे के नीचे छायादार जगह को कहा जाता है। छठा नंबर है, कविता के कवि का नाम बताए सौंदर्य के बाद, मतलब ए थिंग ऑफ ब्यूटी कविता के राइटर कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जॉन काइट्स, जॉन कीट्स। सातवां नंबर है, डॉक्टर सदाओ कौन थे, तो डॉक्टर सदाओ जो थे वे एक जापानीज डॉक्टर थे, तो डी हो जाएगा इसका ए जापानीज डॉक्टर। आठवां नंबर है, सदाओ के पिता किस तरह के व्यक्ति थे, तो सदाओ के जो पिता थे वो किस तरह के व्यक्ति थे, इसका आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब सच्चे देशभक्त और पारंपरिक व्यक्ति थे। नौवां नंबर है, डॉक्टर सदाओ को अमेरिकी सैनिक कहाँ मिला, तो उसको कहाँ मिला था, तो वो मिला था आपका, इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, समुद्र तट पर अपने घर के बाहर मिला था। दसवां नंबर है, हमारे जीवन से क्या दूर होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, सम स्पेस ऑफ ब्यूटी, मतलब सुंदरता का कुछ आकार। ग्यारह नंबर है, कीट सुंदरता की चीज को कैसे परिभाषित करता है, तो इसका आंसर है जॉन कीट्स के अनुसार सुंदरता जॉन कीट्स के अनुसार सुंदरता की एक चीज हमेशा के लिए एक खुशी है। यह खुशी और आनंद का एक निरंतर स्रोत है। इसकी मनोरमता हर पल बढ़ती जाती है, यह कभी शून्य में नहीं जाएगा। दूसरे शब्दों में सुंदरता की चीज का को कभी अवमूल्यन नहीं होता है। बारह नंबर क्वेश्चन है, टॉम कौन था? तो टॉम एक अमेरिकी सैनिक था जो युद्ध में घायल हो गया था। तेरह नंबर है, राजकुमार शुक्ला गांधी जी को चंपारण क्यों ले जाना चाहते थे? तो रामचंद्र शुक्ल जो है, मतलब राजकुमार शुक्ल एक गरीब किसान थे। दरअसल वह चंपारण का बटाईदार था। वह भारत के अन्य किसानों की तरह गरीब, कमजोर और पतला था। वह बिहार में जमींदारी प्रथा के अन्याय की शिकायत करने के लिए कांग्रेस अधिवेशन में आए थे। चंपारण में अधिकांश खेती योग्य भूमि अंग्रेजी जमींदारों के स्वामित्व में थी। उन्होंने भारतीय बटाईदारों को जमीन पर नील उगाने के लिए मजबूर किया। किसी ने उन्हें गांधी जी से मिलने की सलाह दी थी, इसीलिए वो गांधी जी को चंपारण लाना चाहते थे। चौदह नंबर है, डॉक्टर सदाहो ने अमेरिकी सैनिक के इलाज के लिए हाना की मदद क्यों ली? तो अमेरिकी सैनिक बुरी तरह घायल हो गया था, उन्हें गहरा घाव था जिसका तुरंत ऑपरेशन किया जाना था। ऑपरेशन के समय डॉक्टर सदाहो को कुछ सहायता की आवश्यकता थी। सबसे महत्वपूर्ण कार्य ऑपरेशन के समय रोगी को एनेस्थीसिया देना था ताकि उसके अंदर आंदोलनों को रोका जा सके। डॉक्टर सदाहो बाहर से किसी को नहीं बुला सकते थे क्योंकि उन्हों क्योंकि उन्हें अपने घर में अमेरिकी सैनिक की उपस्थिति को गुप्त रखना था। इसलिए उन्होंने हाना को ऑपरेशन के दौरान उनकी मदद करने और मरीज को एनेस्थीसिया देने के लिए कहा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, चंपारण प्रकरण गांधी जी के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ कैसे साबित हुआ? तो चंपारण प्रकरण गांधी के जीवन में महत्वपूर्ण मोड़ था। गांधी स्वयं इसे स्वीकार करते थे। जब वह राम राजकुमार शुक्ल से मिले तो उन्हें चंपारण के बारे में कुछ पता नहीं था, लेकिन चूंकि गांधी पेशे से वकील थे इसलिए मामले की तह तक जाना उनकी आदत थी और उन्हें अलग-अलग स्रोतों से सारी जानकारी मिली। उन्होंने पाया कि कमजोर वर्ग के साथ अन्याय किया जा रहा था और उन्होंने इसके लिए कानून का सहारा लिया और ब्रिटिश सरकार को अपने घुटनों पर लाकर समझौता करने के लिए मजबूर किया। गांधी ने इस जीत को व्यक्तिगत रूप से अलग गरीब किसानों की जीत के रूप में महसूस किया और इसलिए उन्होंने इसे अपने जीवन का महत्वपूर्ण मोड़ कहा, क्योंकि इससे सीख लेकर वह अपनी आगे की योजनाओं को सफल बनाना चाहता था। सोलह नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर सदाहो ने अमेरिकी सैनिक को भागने में कैसे मदद की? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, डॉक्टर सदाओ ने अमेरिकी युद्धबंदी को नया जीवन दिया था। उसने और उसकी पत्नी हाना ने उसकी जान बचाने के लिए बहुत दर्द उठाया। वह उसे फिर से मौत के जबड़े में नहीं फेंकना चाहता था। उन्होंने युवा सैनिक को रात में अपनी निजी नाव लेने के लिए कहा। उसे पास के एक छोटे से द्वीप पर डार्कनेस की आड़ में, मतलब अंधेरे की आड़ में पंक्तिबद्ध होना चाहिए। द्वीप सुनसान था क्योंकि उस पर कोई नहीं रहता था। युवा अमेरिकी वहां रह सकता था जब तक कि उसने एक कोरियाई मछली पकड़ने वाली नाव को पास से गुजरने नहीं देखा। उसने उनमें से कई द्वीप के पास से गुजरे। उसने उसमें खाना, बोतल बंद पानी और दो रजाई डाल दी। यदि नाव पकड़ने से पहले भोजन समाप्त हो जाता है तो वह दो चमक का संकेत दे सकता है। उसे अंधेरे में संकेत नहीं देना था क्योंकि उसे देखा जा सकता। युवा अमेरिकी बगीचे के अंधेरे में नीचे आया और भाग गया। कैदी काफी सुरक्षित चला गया था। तो ये थे आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो साथ। जय हिंद, जय भारत।